Hello guys, welcome back to my channel Edugenesis portal. Guys, आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ about our Indian flag. Indian flag कब होस्ट किया गया, कौन फर्स्ट होस्ट किया, कहाँ पे फर्स्ट होस्ट किया गया, indian flag का इवोल्यूशन कैसे हुआ, पहले कैसे फ्लैग थे, क्या क्या कलर थे, एक एक कलर का मीनिंग क्या है, तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट बात आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि ऐसे इन्फॉर्मेशन को आपको जानना चाहते हो तो मेरे वीडियो को आखिरी तक फॉलो कीजिएगा, आपको बहुत सारे information about our Indian national flag पता होगा और बहुत ज़रूरी है। तो बिना देरी के आज का वीडियो शुरू करते हैं। So the Indian National Flag of India, National Flag of India was adopted in its present form, uh, during the meeting of the Constituent Assembly held on the 22 July 1947. ninety-eight, uh, 1947 में 22 जुलाई को Indian National Flag जो है हमारा वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में डिस्कस किया गया। इंडिपेंडेंस से थोड़े से पहले, इंडिपेंडेंस हमारा हुआ था 1947 में 15 अगस्त को। तो indian flag जो अभी जो हमारा जो जैसा हमारा फ्लैग है, अभी जो मैंने थोड़ा देर पहले दिखाया था, अभी प्रेजेंटली जो फ्लैग है वो फ्लैग हमारा कैसे होना चाहिए, इसका डिस्कशन ऐसे होना चाहिए, अभी जिस प्रकार का है उसी प्रकार का ये सब कलर होना चाहिए, अशोक स्तंभ होना चाहिए, ये सब 1947 में 22 जुलाई कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में ये सब डिस्कस किया गया। और ये indian flag हम हमारा क्या कहता है कि डोमिनेंट स्टेटस हमें देता है। ये indian flag हमें ये बताता है कि we are the supreme in our country. It served as a national flag for dominion of India between 15 August 1947 and 26 January 1950 and that of the Republic of India thereafter. और यही फ्लैग हमारा राष्ट्रीय पताका बन गया, राष्ट्रीय ध्वज बन गया 1947 15 अगस्त को, और 26 जनवरी 1950 तक इसे 1950, 26 जनवरी 1950 तक इसे राष्ट्रीय ध्वज बनाया गया और फिलहाल अभी भी वही चल रहा है। और इसे हम तिरंगा भी कहते हैं। उसमें तीन कलर है, there is a tri colour in our Indian flag and those three colours are saffron, white and green. तो देखिए diversity of the various flags of India हम पहले देख लेते हैं। जो इंडियन, इंडियन हमारा जो फ्लैग जो है राष्ट्रीय ध्वज है वो पहले किस तरह का था, 1947 से पहले फ्लैग्स किस तरह से हुआ करते थे। देखिए flag of freedom fight 1857, the revolt of 1857, जो sepoy mutiny, first revolt of 1857 means against the British, जो अगेंस्ट द ब्रिटिश जो फर्स्ट बैटल था वो 1857 सिपोई म्यूटिनी को कहा जाता है। तो उसका फ्लैग देखिए इस प्रकार का था, जहाँ पे एक लोटस था और एक सिक्का था, जहाँ पे फ्लैग ऑफ फ्रीडम फाइट कहा जाता है उसे 1857। फिर ये है आपका फ्लैग ऑफ बागिनी, जहाँ पे वंदे मातरम लिखा हुआ है। ये फ्लैग ऑफ बागिनी, ये निवेदिता फ्लैग भी कहा जाता है। ये ऐसा हमारा फ्लैग था, कब 1905 में ऐसा फ्लैग बनाया गया था। 1857 का फ्लैग ये रहा। और उसके बाद आया नाइनटीन सिक्स, 1906 में जो unofficial flag of flag of India, unofficial not official, unofficial flag of India ऐसा होगा, इसे बनाया गया था। जैसे थोड़ा सा चेंज हुआ पहले, पहले से, जो वंदे मातरम था संस्कृत में लिखा गया, पहले यहाँ पे बंगाली में था। तो ऊपर में देखिए, ऊपर में आपका सात लो, लोटस है, आठ लोटस है और आठ लोटस में इसी को हम 19 और इसी फ्लैग को मैं इस फ्लैग का बात कर रहा हूँ और इसी फ्लैग को मैं इस फ्लैग का बात कर रहा हूँ, इसी फ्लैग को आप अनऑफिशियली उसे होस्ट किया गया था। फर्स्ट ऑफिशियल फ्लैग जो इसे होस्ट जो किया गया था आपका 1906 में, कहाँ पे? कलकत्ता में, जो ग्रीन पार्क भी कहा जाता है, पारसी बगान स्क्वायर, ग्रीन, ग्रीन पार्क भी कहा जाता है, वो कलकत्ता में है, उसको फर्स्ट आपका होस्ट किया गया था, ठीक है ना। इसे indian flag जो माना जाता था पर यह अनऑफिशियल था 1906 में। तो कहाँ पे हुआ था? कलकत्ता में, बहुत ज़रूरी है ये। और यहाँ पे क्या था, कलर देख लीजिए, ग्रीन, येलो एंड रेड की तरह है ये, है कि नहीं। और एक स्टार नी, नीचे में एक मून का वो और एक स्टार। फिर आया था Berlin committee flag. Berlin committee flag कब हो गया? 1907 में। यहाँ पे जो कलर था देख लीजिए, ग्रीन और ब्राउन और थोड़ा रेड का तरह मेरून है, और यहाँ पे स्टार और मून है, और ऊपर में लोटस के जगह में क्या आ गया, स्टार्स, स्टार्स आ गए। ये सब छोटे छोटे स्टार्स हैं, लोटस के जगह स्टार्स आ गए। ये फ्लैग आपका होस्टेड किया था मैडम कामा ने। मैडम कामा ने कब? 1907, वो बहुत बड़े रिवोल्यूशनिस्ट थे, वो नाइनटीन सेवन में इसको, 1907 में इसको होस्ट किए थे, है कि नहीं। मैडम कामा बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो फ्लैग आया, उसके बाद फ्लैग आया आपका the home rule, home rule movement 1917। Home rule जो मूवमेंट हुआ था 1917, वहाँ पे ये फ्लैग बना गया था। ये फ्लैग में देखिए स्टार्स, स्टार्स हैं और स्टार्स काफ़ी सारे हैं, ऊपर में आपका मून भी है और यूनियन जैक है कि नहीं, यहाँ पे यूनियन। और ये जो होम रूल मूवमेंट जो था, ये फ्लैग के पीछे मतलब कौन थे, वो था आपका लोकमान्य तिलक जी, डॉक्टर एनी बेसेंट, है कि नहीं, डॉक्टर एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक जी, ये फ्लैग में बहुत योगदान रहा इनमें। और इसे कहते हैं होम रूल मूवमेंट का जो फ्लैग था वो इस प्रकार का था, जहाँ पे स्टार्स हो गए, यूनियन जैक हो गया, ग्रीन स्ट्राइप्स और रेड स्ट्राइप्स थे, और moon and another stars above the, above that particular moon. तो ये था flag of the home rule movement 1917। Next जो फ्लैग आया वो था आपका फ्लैग ऑफ 1927। तो फ्लैग ऑफ 1947 में यहाँ पे दो कलर, यहाँ पे एक्चुअली तीन कलर है, ठीक है ना। यहाँ पे और एक कलर है वो है आपका व्हाइट, ये व्हाइट है। तो तीन कलर है, एक हो गया व्हाइट, एक हो गया, एक हो गया ग्रीन और एक हो गया सेफ्रॉन। और बीच में जो ये था वो था चरखा, है कि नहीं, ये हो गया आपका चरखा, जो स्पिनिंग व्हील भी कहा जाता है। और इसे आपका कब होस्ट किया, इसे होस्ट किया गया था आपका ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी 1921 में, इसलिए इसका नाम है द फ्लैग ऑफ 1921। एक्चुअली यहाँ पे आंध्र विजयवाड़ा पे जहाँ पे यूथ लोग थे, रिवोल्यूशनिस्ट थे, वो लोग आए थे गांधी जी के पास दो कलर को लेके, एक था ग्रीन और एक था सैफरन। तीसरा वाला कलर जो ऊपर में व्हाइट है उस, उसके बारे में कोई चर्चा नहीं हुई थी, पर गांधी जी ने बताया था यहाँ पे, यहाँ पे ग्रीन और यहाँ पे जो सैफरन है यहाँ पे हिंदू मुस्लिम कम्युनिटी को दर्शाता है, पर गांधी जी ने उन्होंने ये भी बताया कि हिंदू मुस्लिम कम्युनिटी को छोड़कर बाकी जितने भी कम्युनिटी है वो लोग को भी, अ, यहाँ पे इंक्लूड करने का कुछ कलर होना चाहिए। तो इस, इसके वजह से उन्होंने यहाँ पे व्हाइट कलर यहाँ पे देने को कहा, तब से यहाँ पे एक व्हाइट कलर आ गया। तो व्हाइट, ग्रीन एंड सेफ्रॉन, ये हो गया फ्लैग ऑफ 1941 जो ऑल इंडिया कांग्रेस 1921 में बजाया, मतलब बनाया गया था, है कि नहीं। तो नेक्स्ट फ्लैग जो है हमारा वो the flag of ensign of the Indian.
The flag of ensign of the Indian सेना, ये इंडियन सेना ये 1931 में हिस्ट्री ऑफ 1931 को इसे वो किया गया था, नेशनल आर्मी का है, इंडियन नेशनल आर्मी या फिर सेना 1931 को इसे बनाया गया था। इसमें क्या क्या कलर है देख लीजिए आप लोग, एक है सैफ्रॉन, एक white, in between saffron and green there is a white colour and in white colour there is a charkha, जो गांधी जी का स्पिनिंग व्हील है, spinning I am sorry spinning wheel है, है कि नहीं, स्पिनिंग व्हील। तो ये, अ, गांधी जी के दर्श, मतलब, अ, गा-, गांधी जी के अंतर्गत ही ये हुआ। नेक्स्ट फ्लैग है आपका फ्लैग ऑफ आज़ाद हिंद। अभी आज़ाद हिंद फौज तो था, आपको पता है नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ये आज़ाद हिंद फौज का ये फ्लैग था, इस बीच में तीन ही कलर थे, वही सैफ्रॉन, वाइट एंड ग्रीन, और यहाँ पे जो मिडिल में जो एक टाइगर हुआ करता था, ठीक है। तो ये था, हमने डिस्कस किया कि डाइवर्सिटी ऑफ फ्लैग्स, जो फ्लैग्स जो पहले हमारा, अ, इंडिपेंडेंस से पहले और जो फ्लैग थे, जो जो मूवमेंट में जितने फ्लैग, फ्लैग्स आए आए और फिर अभी जो इवॉल्व हुआ, इसके बारे में हमने डिस्कस किया। तो आगे बढ़ते हैं, आगे है हमारा अभी जो फ्लैग है वो तो है ही फ्लैग, आपको देखा ही होगा, जो मैंने पहले ही वीडियो में दिखा दिया अभी का फ्लैग वही है। बस यहाँ पे क्या हुआ, अभी का फ्लैग में इसी के जगह में सेफ्रॉन कलर ही है, ग्रीन कलर ही है, पर ये चरखा के जगह में क्या आ गया, अशोक स्तंभ आ गया, मतलब चर-, चक्र जो अशोक चक्र आ गया, है कि नहीं। तो वहाँ पे कितने स्पोक्स हैं, 24 स्पोक्स हैं, इसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। देखिए facts and information about the national flag of India. तो देखिए the flag was design by the Pingali Venkayya and agriculturist and the Indian fighter. अभी जो फ्लैग जो है उसको डिजाइन किसने किया, वो डिजाइन किया है इन्होंने, जिनका नाम है पिंगाली वेंकैया। वो एक एग्रीकल्चरिस्ट है और एक इंडियन फाइटर थे। Indian fighter means, uh, freedom fighter थे, Indian freedom fighter, I am sorry यहाँ पे फ्रीडम फाइटर होगा, माफ कीजिएगा। Question number 2 point, the national flag of India by law is to be made of khadi only, a special type of hand spun cloth of cotton और silk made, uh, popular by the, um, Mahatma Gandhi. तो देखिए ये जो Indian National Flag का जो कपड़ा होगा वो हमेशा खादी का होना पड़ेगा। ये खादी कपड़ा क्या होता है, जहाँ पे कॉटन और सिल्क का मिक्स, कॉटन या फिर सिल्क का मिश्रण होता है जो हाथ से बुना जाता है, जैसे गांधी जी अपने चरखे से बनाते थे। अ, जो स्पिनिंग वाल जो, जो मैंने बताया था, ये, ये था गांधी जी का चरखा, ये वाला, और इससे उन्होंने कपड़ा बनाने के लिए जो, अ, manufactured in our own place Gandhi ji का वो था, तो वो, अ, बनाने के लिए इसी स्पिन से हैंड स्पन करके हुए अगर कॉटन या सिल्क से ये national flag का कपड़ा मा-, बनाया जाए, ये कहा गया है। The national flag of India number 3 point, the national flag of India is also known by the term tricolour और तिरंगा इन हिंदी। हिंदी में national flag को हम तिरंगा कहते हैं, ट्राई कलर कहते हैं, है कि नहीं। The reason for this is the 3 dominant colour in the flag, saffron, white and green, क्योंकि यहाँ पे 3 कलर होता है इसलिए हम उसे तिरंगा कहते हैं या फिर ट्राई कलर कहते हैं। क्या क्या कलर हो गया, सेफ्रॉन। सेफ्रॉन क्या दर्शाता है ये पूछा जाता है। Saffron represents courage and sacrifice, courage and sacrifice, जो हमारे इंडियन फ्रीडम फाइटर ने जो करेज दिखाया, जो सेक्रीफाइस किया, उसको बलिदान को दर्शाता है saffron colour. White represent truth, peace and unity. तो व्हाइट का हमें ट्रूथ, सच्चाई, प्योरिटी, है कि नहीं, और, अ, शांति को दर्शाता है जो सफेद कलर है। और ग्रीन रिप्रेजेंट्स प्रोस्पेरिटी। आगे बढ़े, ग्रीन रिप्रेजेंट्स प्रॉस्पेरिटी, ठीक है। Number 4 point, the Ashoka Chakra represents the law of dharma. The Ashok, Ashoka Chakra और wheel is from the lion capital of the Ashoka. Ashok स्तंभ जो है, अशोक स्तंभ में जो अशोक, अ, स्तंभ में जो एक चक्र है, उस चक्र अशोक स्तंभ से वो चक्र लिया गया है और लेके बीच में लगाया गया है, है कि नहीं। और अभी जो फ्लैग जो है, ये जो अशोक चक्र में बता देता हूँ, तो देखिए अभी का जो फ्लैग है वो इस तरह से है कि नहीं। तो यहाँ पे जो ये जो अशोक चक्र है, इस अशोक चक्र को अशोक स्तंभ से, राजा जो थे अशोका, उनके जो स्तंभ था अशोक स्तंभ से ये लिया गया है। और इसमें ये जो ब्लू ब्लू का जो स्ट्राइप्स जो दिख रहे हैं, ये आपका कितना है, 24 है। और ये ब्लू मतलब ये नेवी ब्लू के कलर में है, किस कलर में है, नेवी ब्लू, ठीक है, ठीक है। तो जो अशोक स्तंभ है उसमें लायन कैपिटल थे, वहाँ पे शेर है एक साथ, 1 2 3 शेर, पीछे में और एक होता है, 4 शेर होते हैं। वो जो अशोक स्तंभ आपने देखा होगा, वहाँ पे जो चरखा है, अशोक स्तंभ के नीचे में एक चरखा है और कुछ एनिमल्स भी है, बुल्स है, डियर्स है, है कि नहीं, अ, एलिफेंट्स है। तो ये, अ, तो ये, ये सब जो एनिमल के यहाँ पे बीच में आपने देखा होगा कि यहाँ पे चक्र है, वो चक्र यहाँ पे लगाया गया है जो अशोक चक्र से लिया गया है। तो इसे कहते हैं अशोक चक्र और wheel from the lion capital of Ashoka. वो जो अशोक स्तंभ जो है वहाँ पे शेर का वो है, आपने देखा होगा, तो शेर जो है इसलिए उसे कहते हैं lion capital of Ashoka. The Ashoka Chakra consist of 24 spokes in navy blue. मैंने अभी बताया कि अशोका चक्र में 24 स्पोक्स होते हैं और वो नेवी कलर के होते हैं। Number 6 point, the national flag has a ratio of two by three where the length of the flag is 1.5 times that of the width. तो क्या है, लेंथ जो है वो कितना है, लेंथ का रेशियो होगा 3 और, अ, तो फिर विड्थ का रेशियो कितना हो जाएगा, विड्थ का रेशियो हो जाएगा 2। तो टू बाई थ्री रेशियो में है Indian National Flag का जो डायमेंशन, और लेंथ ऑब्वियसली 1.5 टाइम्स ब-, बड़ा है विड्थ से। और number 7 point, the flag hoisted first time by Sachindra Prasad Bose in 1996 in Calcutta and later on by 1997 as another tricolor flag was unfurled by the Madam Bika, um, Bhikaji Cama in Stuttgart. तो देखिए जो फर्स्ट जो Indian National Flag को जो, अ, फहराया गया था वो कब कि, कौन किए थे, वो सचिंद्र प्रसाद बोस ने किए थे। कहाँ पे किया था, 1996 इन कैलकाटा। मैंने अभी वो फ्लैग दिखाया था। अ, और उसके बाद किन्होंने किया था, मदाम भिकाजी ने स्टुटगढ़ में। तो पहला जो 1996 का फ्लैग जो ल-, फहराया गया था या लहराया गया था वो कब का था, ये था, है कि नहीं, जो आपका सचिंद्र चंद्र बोस ने जो किया था, बोस जी ने जो किया था वो था आपका ये 1996 में। उसके बाद जो बर्लिन कमेटी 1997, ये मैडम भिकाजी ने सेकंड टाइम, से-, सेकंड मतलब दूसरी बार ये तब इस फ्लैग को लहराया गया था 1997 में बर्लिन कमेटी में बाय मैडम भिकाजी। ओके, तो नेक्स्ट द फ्लैग होस्टेड, ये तो मैंने बोला है। Uh, number 8, the, the, uh, first flag committee was headed by the doctor Rajendra Prasad. तो फ्लैग कमेटी जो है उसके यहाँ पे सवाल आ-, आता है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में, द फर्स्ट फ्लैग कमेटी का मतलब फ्लैग कमेटी के आपका हेडेड, हेड कौन थे, तो हेड थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, है कि नहीं। ओके, Code of conduct for national flag. देखिए national flag, अ, हमें पता है कि हम, हमें रेस्पेक्ट करना चाहिए और हमें कुछ कुछ नियम है जिसका हमें पालन करना चाहिए जब हम राष्ट्रीय, अ, पताका के सम्मान के अंतर्गत वो सब कोड एंड कंडक्ट गिर-, गिरता है। तो देखिए, अ, number 1, when the flag, when the national flag is raised the saffron colour band should be at the top. जब हम national flag जब बनाया जाता है तो सेफ्रन कलर जो होगा it should be at the top of the other two colours. Saffron colour should be at the top, then white followed by, uh, green. Okay, no flag और emblem should be placed either above the national flag और टू इट्स राइट। तो national flag के ऊपर में कोई दूसरा फ्लैग नहीं हो सकता और ना तो फ्लैग ना तो कोई एम्बलम कुछ भी नहीं हो सकता। national flag के ऊपर कुछ भी नहीं हो सकता, हमेशा वो सबसे ऊपर होना चाहिए, है कि नहीं। उसके ऊपर आप दूसरा पताका नहीं लहरा सकते और रख सकते या फिर, अ, नेशनल एल्बम कोई भी हो नहीं रख सकते। Number 3 point, all other flags to be placed to the left of the national flag if they are hung in a line. कोई भी बाकी अगर और भी बहुत सारा फ्लैग है तो उसको national flag का हम कौन सा साइड में रखेंगे, लेफ्ट साइड में ना राइट साइड में, उसे हम रखेंगे national flag का लेफ्ट साइड में, ठीक है। ये सब नियम है जो national flag के, ये सब code of conduct है जो national flag में गिरता है, जो हमें करना चाहिए। When the national flag is carried out in procession or parade, it shall be on the marching line or in front of the center of the line if there is a line of other flags. अगर, अगर हम मार्चिंग पार्ट्स में जा रहे हैं, है कि नहीं, परेड में है, तो पे-, परेड में अगर फ्लैग, national flag अगर लेके परेड हो रहा है तो national flag कहाँ पे होना चाहिए, सेंटर में होना चाहिए। अगर यहाँ पे बहुत सारा लाइन है, बहुत सारा लाइन है परेड का, बहुत सारा लाइन है, तो वो national flag जो परेड, जो परेड वाला जो लाइन national flag को कैरी करेगा वो आपका सेंटर में होना पड़ेगा, और बाकी जो दो अगर दूसरा भी फ्लैग है तो उनको national flag के साइड में होना पड़ेगा। और वो किस तरह से जो पकड़ेगा परेड में, जो national flag को जो कैरी करेगा वो, वो उनका राइट हैंड साइड में national flag को होना चाहिए, है कि नहीं, वही बोला है। Number 5, the national flag should always be taken down in the evening at sunset. तो national flag को हमेशा, अ, जो इवनिंग जब हो जाता है, जब सनसेट सूर्योदय जब हो जाता है, तब national flag को उतार लेना चाहिए सनसेट के, जहाँ पे जैसे हाई कोर्ट हो गया, बड़े बड़े, अ, राष्ट्रपति भवन हो गया या फिर और भी है, तो उसमें क्या होता है कि national flag अगर हम दूसरे जगह में भी हम लगा सकते हैं, पर्सनली यहाँ पे भी हम जब तब national flag का वो लगा सकते हैं, पर जब सूर्योदय जब हो जाता है तो national flag को हमें खोल के रख देना चाहिए, ठीक है नहीं। Now number 6, the national flag should be flown over important government buildings like Rashtrapati Bhavan, the Parliament House, the Supreme Court of India, the High Court, the Secretaries, the Commissioner's Office, etcetera. तो ने-, national flag जो है वो हम ये सब इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट बिल्डिंग्स में आपको लहराता दिखता होगा, राष्ट्रपति भवन में, पार्लियामेंट हाउस में, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में, हाई कोर्ट में, सेक्रेटेरिएट में, द कमिश्नर ऑफिस में, और भी बहुत सारे ऐसे गवर्नमेंट बिल्डिंग्स हैं जहाँ पे राष्ट्रीय ध्वज लहराया जा, जाता है। तो ये सब जगह है जहाँ पे राष्ट्रीय ध्वज लहराया जाता है, और भी है। तो ये सब इंपॉर्टेंट बात था जो आज मैंने डिस्कस किया और मुझे लगता है बहुत ज़रूरी है। तो इससे रिलेटेड बहुत सारा आपका कभी कभार, अ, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सवाल भी पूछते हैं, तो कुछ आइए सॉल्व करते हैं। Question number 1, who said this statement, a flag is not only a symbol for our independence but also the freedom of all people. तो फ्लैग जो है वो flag is not our symbol of our independence, ये सब हमें आज़ादी नहीं दर्शाता है, वो हमारा, अ, सिंबल नहीं है बस आज़ादी का, ये हमें दर्शाता है कि फ्रीडम में जो लोग बलिदान दिए हैं और हम इस देश में जितने लोग हैं सब आज़ाद है। तो ये दर, ये बात की किन्होंने कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने ये बात कहा था। Question number two, who design the present national flag of India? अभी जो हमारा जो national flag जो है उसको डिजाइन कौन किए हैं? और ये किए हैं कि Pingali, option number C Pingali Venkayya. Question number three, when chakra between the national flag replace by the charkha spinning wheel? Okay, ये जो चरखा, पहले का national flag जो था उसमें चरखा था, गांधी जी का स्पिनिंग व्हील था, पर उसे अभी रिप्लेस करके अशोका चक्र जो है वो लाला गया। वो कौन से साल में किया गया? वो किया गया 1947 में। चरखा का नाम, उसका मीनिंग क्या है? स्पिनिंग व्हील, ठीक है ना। Okay, question number four, which statement is not true about national India's national flag? ये यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए कौन सा गलत है वो ढूंढना है। The ratio of the national length and width of the flag is two point three, two is to three, I am sorry, ratio जो है लेंथ और विड्थ का national flag में वो टू इज टू थ्री है। Number B, there is a, आपको क्या निकालना है जो सच नहीं है। There is a chakra in the middle of the white strip which is a symbol of progress and mobility. बोल रहा है कि हमारा national flag का तीन कलर है, बीच में जो चक्र है वो, वो क्या दर्शाता है? वो प्रोग्रेस एंड मोबिलिटी दर्शाता है। Option number C, the charkha between the flag is taken from the Ashoka Chakra. तो चक्र जो है फ्लैग में वो अशोक चक्र से लिया गया है। Number D, the diameter of the chakra is approximately three fourth of the width of white stripe of the flag. बोल रहा है कि चक्र का जो डायमीटर है वो क्या होगा? Three fourth of the width of white strip. White just colour जो है, व्हाइट कलर का थ्री फोर्थ मतलब जगह लेगा या फिर उसका लेंथ है, तो बोल रहा है। तो कौन सा गलत है, कौन सा लगता है? ऑप्शन नंबर ए गलत है। मतलब the ratio of the flag and width width of the flag is two is to three, two is to three नहीं है actually, the ratio of the length and width of the flag मैंने आपको बताया है थ्री इज टू टू है। लेंथ हो गया थ्री और विड्थ हो गया टू, तो ऐसा हो गया। और बाकी जितना पॉइंट है, there is a chakra in the middle of the white strip which is a symbol of progress and mobility, बिल्कुल सही है। फिर option number C, the chakra between the flag is taken from the Ashoka Chakra, ये भी सही है। The diameter of the chakra is approximately three fourth of the width of white strip of the flag, ये भी सही है। Next question, which of the following work comes under the category of crime? यहाँ पे कुछ कुछ दिया गया है, यहाँ से आपको बताना है कि ये इनमें से जो भी काम है या फिर ऐसे करने से कौन सा मतलब क्राइम के हिसाब से देखा जाता है, पनिशमेंट मिलेगा अगर दंडनीय कार्य है। Option number A, wearing the flag down the knee, using the national flag made of plastic, national flag plastic का बना हुआ, using of national flag for business, business और प्रोफेशन, national flag आप बिजनेस या फिर बिजनेस अपने बिजनेस के लिए आप यूज करना, ऑल ऑफ द अबव, ये सब काम के लिए, इन सभी कामों के लिए मतलब दंडनीय कार्य है ये सब कार्य। तो ऑप्शन नंबर डी, जी हाँ, ये सब कार्य आपका दंडनीय कार्य है। अगर प्लास्टिक का national flag बनाया जाए, ये भी नहीं बना सकते क्योंकि बोला है कि खादी का कपड़ा से बनाना चाहिए। Wearing the national flag, wearing national flag, आप अपने national flag को आप अपने घुटनों से नीचे आप नहीं डाल सकते या फिर पहन सकते या फिर लगा नहीं सकते, बॉडी के ऊपर में हो सकता था, मतलब हो सकता है। और बिजनेस का पर्पज भी आप national flag को इस्तेमाल नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। What is the mean meaning of white colour used in the national flag? White colour जो है national flag में उसका मीनिंग क्या है? Number A sacrifice, number B truth and purity of thoughts, number C prosperity of life, number D none of the above. Option number B is the correct answer, truth and purity of thoughts, truth and purity of thoughts. Number seven, where can the national flag be hosted? National flag को कहाँ पे होस्ट किया जा सकता है? At Rashtrapati Bhavan, at Parliament House, at the house of common people, all of the above. All of the above होगा, क्योंकि मैंने बोला है कि अभी जो एक्ट है 2002 के एक्ट के बाद एक एक्ट हुआ था जहाँ पे अभी नेशनल फ्लैग भी गवर्नमेंट बिल्डिंग में नहीं बनाए लगा सकते, बाकी आप अपने व्हील से भी अपने घरों में भी लगा सकते हैं, इसमें कोई वो नहीं है, ठीक है ना। तो ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए मैंने दिया है लिखा हुआ, from January 26 2002 the national flag code has been change. National flag code थोड़ा चेंज किया गया दो हज़ार फरवरी का 26 तारीख को 2002 में, कि now Indians have the give, uh, now Indians have been given the freedom to hoist the national flag at any time proudly anywhere. अभी इंडियंस को ये दिया गया है कि हर कोई सिर्फ गवर्नमेंट बिल्डिंग में नहीं, हर कोई नेशनल फ्लैग फहरा सकता है अपने घरों में, हर जगह पे प्राउडली वो कर सकते हैं, इसमें कोई वो नहीं है, बाधाएं नहीं है। Question number 8, under which article did the Supreme Court declare the right to hoist the national flag as a fundamental right? अब नेशनल फ्लैग को लहराना एज ए फंडामेंटल राइट को डिक्लेयर किया गया सुप्रीम कोर्ट ने किया था, कौन से आर्टिकल के अंदर में? आर्टिकल 19(1, आर्टिकल 14, आर्टिकल 18, आर्टिकल 21। तो आंसर हो जाएगा article 19 Roman number 1। In 2002 the Supreme Court had declared the right to hoist the national flag under Article 1 of the Constitution as a fundamental right. National flag को लहराना एक फंडामेंटल राइट है, आप लहरा सकते हो, कोई आपको रोक नहीं सकता, ठीक है ना। ये आर्टिकल 19(1 में कहा गया है। तो गाइस आज हमने डिस्कस किया कि कुछ important information about our national flag and हमें नेशनल फ्लैग के साथ किस तरह पेश आना चाहिए, क्या-क्या काम है जो हम मतलब क्या-क्या कैसे पेश आना चाहिए, क्या करने से गलत होता है, क्या कैसे उसको ट्रीट करना चाहिए, कैसे उसे सम्मान दर्शाना चाहिए, तो आप खुद जाने हैं। मैं ये मानता हूँ थोड़ा होने से भी पहले से आपको पता था, और आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी जाने बहुत सारी बातें। और अगर इस वीडियो लग, आपको अच्छा लगा तो आप LIKE कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए वीडियो आपको कैसा लगा, गलत भी लगा तो भी बताइए, सही लगा तो भी ब-, बताइए, गलत लगा तो मैं चेंज करूँगा खुद को। तो भाई आज के लिए इतना ही, तो bye bye and thank you.